दोस्तो इस वक्त दो खबरे सबसे आदा सुर्खियों में हैं एक तो चीन हमारी सरहदों पर कुंडली मार कर बैठा है तो दूसरा देश में कोईले का संकट पैदा होने के बाद बिजली को लेकर लेकिन दोस्तो इन दोनों ही खबरों से जुड़ी है एक और खबर जिसे शायद आपने कम सुना है लेकिन वो खबर देश के लिए बेहत ज़रूरी है खबर ये है कि भारत की जमीन ने एक बार फिर बेश कीमती ख़जाना उगला है जोना के वल चीन के लिए किसी बुरे सपने से कम है तो भारत के लिए एक बहुत बड़ी गुड नीउस भी है कि देश की धर्ती ने छप पर फाड़ कर यूरेनियम उगला है और वो भी किसी एक राजजी में नहीं बलकि एक साथ चार राजजीों में यूरेनियम के असीम भंडार मिले हैं लिहाजा दोस्तों आपको इसके बारे में बताने वाले हैं राजस्थान हर्याना के जमीन ने उगला बेश कीमती ख़जाना यूरेनियम के अथाह भंडार से मजबूत होगा भारत देश में बिजली और पर्माडू बम बनाने के लिए यूरेनियम सबसे जरूरी है और इस वक्त भारत तीजी से पर्माडू ताकत बढ़ाने में लगा है तो साथी साथ बिजली के उत्पादन में भी इसकी महती जरूरत है लहाजा दोस्तों देश के पर्माडू उर्जा विभाग के कई राजियों में सर्वे किये हैं जिसमें अब जो खबर सामने आई है उसने करोडों भारतियों का दिल बाग बाग कर दिया है क्योंकि देश के अरुनाचल प्रदेश, बिहार, हरियाना और राजस्थान के बहुत बड़े एरिया में इस बहुमोल ये धातु की खोज हुई है दोस्तों सबसे बड़ी खोज तो राजस्थान में हुई है जहां इससे पहले भी रेतीले धोरों में तेल, गैस और जलके असीमित भंडार मिले थे और अब राजस्थान का शेखावाटी जोन पूरे हिंदुस्तान के लिए वर्दान साबित होने वाला है इस जोन के खंडेला और नीमका थाना के गाउं में बेश खीमती ख़जाना यानि यूरेनियम के बड़े भंडार मिले है इस पूरे के पूरे जोन में लोहारू, महेंद्रगड, नारनौल, खेतरी से लेकर नीमका थाना, उदैपुरवाटी और खंडेला जोन बेहत खास है दोस्तों ये खोज भारत के करोडों लोगों का दिल गार्डिन गार्डिन कर देगी क्योंकि ये कोई छोटा मोटा भंडार नहीं मिला है, बलकि इलाके में शुरवाती खोज में ही 10,000 टन से ज्यादा यूरेनियम मिलने की बात सामने आई है जिससे भारत ना केवल अपने सामरिक शक्ती में इस्दाफा कर पाएगा, बलकि ये देश की ऊड़जा जरूरतों को भी पूरा करेगा आपको बता दे कि राजस्थान के ही मकराना, ब्यावर, राजसमंद और नातद्वारा में भी बड़ी काम्याबी मिली है वहीं कई और इलाकों में हेली बांड सर्वे जारी है तो वहीं दोस्तों और राजस्थान और हरियाना के जोन में हुई है उससे भारत के यूरेनियम की जरूरतों को पूरा करने में बड़ी मदद मिलेगी सीकर में तो यूरेनियम निकालना भी हुआ शुरूब सीकर की खंडेला में यूरेनियम कार्परेशन आफ इंडिया ने यूरेनियम निकालने का काम भी स्टार्ट कर दिया है धातू की खुदाई के लिए बाकाइदा 22 करोड की लागत से सुरंग बनाए गई है राजस्थान में यूरेनियम का ये पहला और देश का तीसरा प्रोजेक्ट है इससे पहले जारखंड और तेलंगाना में इस तरह के प्रोजेक्ट चल रहे है राजस्थान के रॉयल गाउं में करीब 23 हेक्टियर जमीन से यूरेनियम की खुदाई में करीब 20 ताल का समय लगीगा इस पूरे प्रोजेक्ट पर करीब 6,000 करोर से ज्यादा किलागत आने वाली है सीकर के रायल और सुहाद पुरा गाउं में 400 फीट नीचे से खुदाई होगी यूरेनियम की खुदाई के लिए खास तरह की टनल बन चुकी है इस सुरंग को नई टेक्नॉलजी के आधार पर तैयार करवाया गया है जो एक किलोमीटर नंबी और 6 मीटर चौड़ी है इसके बाद 1999 में यहां ड्रीक की प्रोसेस शुरू हो गई और 2005 तक यूरेनियम भंडार की पुष्टी भी हो गई लेकिन कॉंग्रिस सरकार के दौरान काम ठंडे बस्ती में डाल दिया गया जिसे मोधी सरकार में फिर से अंजाम दिया गया है शेत्र में यूरेनियम की पुष्टी के लिए हवाई सर्वे किया गया है इसे बेसिक मैगनेटिक सर्वे कहते हैं UCIL ने हरियाना और राजस्थान के कई जिलों में ये सर्वे किया है शेखावाटी में कई जगहों पर यूरेनियम के और अथाह भंडार मिलने की समभावना है इसके लिए विभाग की टीम ने ड्रिल की कावायत की है हाला कि बीच में कोरोना के चलते काम धीमा हो गया था लेकिन अब फिर से उदे पुरवाटी शेत्र का जहाज मावता नीमका थाना के टेहरा जोहरी गोहाला और नरसिंग पूरी में तगडी खोच शुरू हुई है राजस्थान में मिले इस यूरेनियम की क्वालिटी जार्खन की यूरेनियम के समान है यहाँ चटानों की दीच में धार के रोप में यूरेनियम होने की पुष्टी हुई है यूरेनियम खनन शुरू होने पर से तीन हजार लोगों को सीधी तौर पर रूसगार मिलेगा यहाँ से निकलने वाला यूरेनियम नेशनल फ्यूल कार्परेशन में भेजा जाएगा इसके बाद यहाँ से समन्वे समेती के रिपोर्ट के आधार पर विभिन कारियों में उप्योग लिया जा सकेगा दुनिया में कहा कहा है यूरेनियम के भंडार भारत में धाई लाक टन से अधिक यूरेनियम के भंडार होने की पुष्टी हो चुकी है दुडिया की बात करें तो सबसे ज्यादा कजाकिस्तान में यूरेनियम है इसके लावा कनाडा और आस्ट्रेलिया में भी यूरेनियम के भंडार है भारत परमाडू उर्जा से सम्मंधित जरूरतों को पूरा करनी के लिए कजाकिस्तान, कनाडा और आस्परेलिया से युरेनियम का आयात करता है ये देश इस शर्थ पर यूरेनियम क्या पूर्ती करते हैं कि भारत यूरेनियम और का विक्टन करके सिर्फ यूरेनियम निकालेगा और शेष दातु बिना छेड़ चाड निर्यातक राश्टरों को लौटा देगा देश में यूरेनियम का कुल भंडार दो लाख पचास हजार टन है इसमें से एक लाख चववालिस हजार टन तेलंगाना और आंधरप्रदेश पिच्छतर हजार टन जारखंड में जमीन के नीचे दबा है राजस्थान और मेगाले में दस-दस हजार टन यूरेनियम की खोज हुई है पाँच हजार टन देश के दूसरे हिस्सों में भी बताया जा रहा है जिन से आने वाले 40 साल तक की जरूरते पूरी हो सकती है देश में यूरेनियम का सबसे जाला भंडार आंधर प्रदेश के कड़पा जिले में है इसके बाद जारखंड का नंबर आता है राजस्थान के सीकर में और मेगाले के दूमिया सीयर्ट में दस-दस हजार टन यूरेनियम का भंडार है हाला कि भारत की यूरेनियम की क्वालिटी थोड़ी कमजोर है क्योंकि यहां प्रती 100 ग्राम यूरेनियम आयस्क से 0.5 ग्राम यूरेनियम निकलता है जबकि दुनिया के दूसरे यूरेनियम निर्यातक देशों में प्रती 100 ग्राम यूरेनियम आयस्क से दशमलव 1 ग्राम यूरेनियम से ज्यादा ही निकलता है। आंधर प्रदेश के कडपा में, राजस्थान के सीकर में, मेघाले के डोमिया, सियर्ट में और देश के अन्य हिस्सों में भी सनरक्षित यूरेनियम भी इसी शम्ता का है। यूरेनियम की नई खोच से क्या पड़ेगा फर्क? आने वाले सालों में भारत में पर्माडू उर्जा से बिजली पैदा करने की महत्वा कान्शी योजना है। यहां साल 2030 तक 60,000 मेगावाट पर्माडू बिजली पैदा करने का लक्ष रखा गया है। 700 मेगा वाट वाले एक परमाडू रियक्टर के लिए साल में 100 टन यूरेनियम की जरूरत पड़ती है। इस लिहास से भारत अपने मौझूदा यूरेनियम भंडार के बल पर अभी चालू परमाडू बिजली घरों में यूरेनियम की कमी को पूरा कर सकता है। इस बड़े भंडार के मिलने से अब भारत जब विदेशों से यूरेनियम आयात करना चाहेगा तो विदेशी सरकारे भारत पर ना तो किसी तरहा का राजनीतिक दबाव डाल सकेंगी और ना ही यूरेनियम की मुहमागी कीमत मांग सकेंगी। भारत में मिले इसने यूरेनियम भंडार का यूरेनियम की अंतराश्ट्रे कीमत पर भी असर पड़ेगा। भारत की बिजली की जरूरतें पूरी करने के लिए 5-6 लाख मिगावाट बिजली का आवश्यक्ता है। इतनी बिजली सौर या पमनूर्जा से पैदा नहीं की जा सक और नहीं भारत में इतना कोईला है कि उनसे कोईला बिजली घरों की जरूरतें पूरी हो सकें। तापिये बिजली घरों के लिए हमें आज भी कोईले के आयात की जरूरत पढ़ने लगी है। इसके लावा कोईला बिजली घर परियावरन के नजरिये से काफी प्रदूशन फैलाने वाले हैं इसलिए दुनिया भर में इन पर निर्भरता घटानी की कोशिश चल रही है भारत थोरियम को क्यों नहीं कर रहा ज्यादा इस्तिमाद योरेनियम की मौझूदा भंडार से भारत अपी परमाणू बिजली की जरूरतें पूरी नहीं कर सकता है लेकिन परमाणू गुणो वाला दूसरा खनिच थोरियम भारत में इतनी बहुतायता में मिलता है कि ये सेक्रों सालों तक भारत की बिजली जरूरतों को पूरा कर सकता है लेकिन थोरियम विखंडिनीय परमाणू खनिच नहीं है इसलिए इससे बिजली पैदा करने के लिए पहले से विखंडनी यूरेनियम से मिलाना पड़ता है थोरियम से बिजली पैदा करने के लिए फिलहाल भारत ने तीन चरणों वाला परमाणू बिजली कारिकरम बनाया है जिसमें प्राक्रेतिक यूरेनियम पर आधारित परमाणू रियक्टर बनाए गए हैं, इन बिजली घरों से निकले प्लूटोनियम को दूसरे चरण में फास ब्रीडर रियक्टर में इस्तिमाल किया जाएगा, और इससे निकले प्लूटोनियम अफशिष्ट को थोरियम के सा बात मिलाकर तीसरे चरणवाले थोरियम आधारित परमाणू बिजली घरों में इस्तिमाल किया जाएगा, ताकि इन्हीं यूरेनियम 233 में बदल कर इनसे पुनाह बिजली पैदा की जा सके, प्रायोगी किस तर पर इसमें सफलता मिल चुकी है, चिन्नाई के निकट कल अप